Hi guys, good afternoon. This is your friend and a YouTuber Rajesh Roshan. आपके सामने आज फिर आया हूँ। बहुत सारी बातें करनी है, बातें भी करनी है, आपकी भी सुननी है। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो मेरे लिए तो आप पूछ सकते हैं। फ़िलहाल मैं आपको बैक स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, काफ़ी क्लियर तो नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैच चल रहा है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच है। काफ़ी अहम मैच है। आज पाकिस्तान का डेस्टिनी डिसाइड करेगा कि वो गेम में रहेगा या वापस अपने घर जाएगा, क्योंकि न्यूजीलैंड ने बहुत बड़ा स्कोर खड़ा किया है 401 रनों का, और 50 ओवर में निर्धारित ओवरों में पाकिस्तान को वो रन चेस करना है। खैर ये बातें तो होती रहेंगी और आप भी मैच का लुत्फ़ भी उठा रहे होंगे। ठीक है, बात शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं YouTube में शॉर्ट्स और लॉन्ग वीडियोस पोस्ट करता हूँ। शॉर्ट्स ज़्यादा हैं और लॉन्ग वीडियोस कम हैं। सब्सक्राइबर बढ़े ना बढ़े और सब्सक्राइबर बढ़े ना बढ़े वो कोई मैटर नहीं करता है। आपका YouTube चले ना चले वो मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है लोगों का नज़रिया। मेरे पास कुछ स्क्रीनशॉट्स तो नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ दोस्तों, हम लोग, हम ही नहीं, मैं ही नहीं, बहुत लोग जो शॉर्ट्स बनाते हैं वो अपना एक विचार रखते हैं, वो शॉर्ट्स बनाते हैं, उनको अच्छा लगता है। और शॉर्ट्स बनाते हैं लड़के लड़कियां सारे बनाते हैं, पुरुष मर्द। पर मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि गाली किस बात के लिए। ये तो वैसे तो मैंने फ़िल्टर लगा के रखा है कमेंट्स में, बट मुझे तो गालियाँ आ रही हैं। मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है? अगर मैंने किसी को कुछ बिगाड़ा हो तो चलो अच्छा है भाई, मैं गाली खा लेता हूँ और खा लूँगा। पर मैंने किसी का कुछ बिगाड़ा नहीं है, मैंने किसी को कुछ कहा नहीं है, मैंने किसी को पिंट नहीं किया है, मैंने किसी को ऑब्सेस नहीं किया है, मैंने किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं किया है, मैंने कुछ क्रिटिसिज्म वाला video नहीं डाला है, मैंने कुछ ये नहीं किया, मैंने कुछ वो नहीं किया, फिर मुझे गाली क्यों? ये बात समझ में नहीं आती है। और गाली देने वालों, अगर आपको गाली देने का इतना ही शौक़ है तो सामने आकर दो।
आ जाओ जहाँ से हो वहाँ से आकर मुझे सामने सामने आकर गाली देकर दिखा दो। क्या पीठ पीछे गाली देना है किसी को भी। मैं लड़का हूँ, मुझे तो थोड़ा चल भी जा रहा है। कोई लड़की अगर शॉर्ट्स बनाती है उसको भी आप गाली देते होगे, ये तो गलत बात है ना। अगर एक विकेट गई है, मुझे लग रहा है कि एक विकेट गई है, शफीक अहमद गए, एक विकेट डाउन। खैर, तो मैं वापस मुद्दे पे आता हूँ। गाली देने का कौन सा प्रचलन चला है ये मुझे आज तक समझ में नहीं आया है। अगर आपको मेरी video नहीं देखनी है, मुझे नहीं पसंद करते हो तो वीडियोस मत देखो ना, बेशक कमेंट्स मत करो, लेकिन गाली तो मत दो यार। जैसे तुम्हारा परिवार है, जैसे हम लोगों का परिवार है, वैसे ही सबका परिवार है। इसमें कई लोग वीडियोस देख रहे हैं, कई लोग एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं, कमेंट्स देख रहे हैं। अगर आप गाली दोगे तो कहीं से भी उचित नहीं लगता है दोस्त। इसलिए कृपया किसी को गाली मत दीजिए। हाँ, आज मेरा टाइम ख़राब है, मेरे वीडियोस अच्छे नहीं लग रहे होंगे आपको, आपको मैं पसंद नहीं आ रहा होऊंगा, सोचता होगा क्या ये बेवकूफ़ जैसा हरकत कर रहा है, कभी वीडियोस बनाता है, कभी long videos बनाता है, कभी यूं ही गाता रहता है। हाँ, मेरा शौक़ है, उतना तो मेरे को गाना कंठस्थ है कि मैं कर लेता हूँ। अगर आपको है तो आप करो, नहीं करना है मत करो, लेकिन किसी को गाली मत दो यार। पता है इतनी शांति से मैं क्यों बोल रहा हूँ, इतनी शांति से मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मुझे गुस्सा पसंद नहीं है। हाँ, अगर गुस्सा आता है तो व्यवस्थाओं पे, लोगों की बातों पे गुस्सा आता है। मैं व्यक्ति विशेष से गुस्सा नहीं करता हूँ। आपके लक्षण जैसे रहेंगे मैं उनसे गुस्सा करूँगा, मुझे उनसे आपत्ति होगी, पर मैं गाली नहीं दूंगा यार। कम से कम कुछ सोचो समझो। जब देखो तब मुंह में जो आया बक दिए। गाली भी ऐसे ऐसे बोलूँ तो शर्म आता है। अबे भड़वे, क्या वर्ड है यार, क्या वर्ड है ये, आज खुल के मुझे बोलना पड़ रहा है। अबे जा जा, हट साले, तुझसे नहीं होगा। हाँ ठीक है, नहीं होगा ना। किसी को डीमोटिवेट मत करो यार। वैसे भी तुम लोगों से डीमोटिवेट होने वाला नहीं हूँ मैं।
आपने कहा उन पर डाल दीजिए उस लिस्ट में।
हाँ, जस्ट कमिंग यार। डीमोटिवेट वाला होने वाला मैं नहीं हूँ। ऐसे कितने आए कितने गए, लेकिन ये मेरे को ये video बनाना इसलिए पड़ा कि लोग देखें कि लोगों को कैसे गालियाँ पड़ती हैं, लोग समझें इस बात को। गाली वाली मत दो यार, ये अच्छा बात नहीं है।
और youtube यार थोड़ा आप भी, हम लोगों ने तो फ़िल्टर कर रखा है, youtube आप भी थोड़ा ध्यान दीजिए। आपका एल्गोरिदम जो काम करता है उसमें ऐसे लोगों को, ऐसे फेक लोगों को हटाइए, किसी तरह भगाइए इन लोगों को, इन लोगों को तरजीह मत दीजिए यार।
स्क्वायर विकेट का मौका मिला और ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं।
बस और क्या ही कहूँ मैं, छोटा सा vlog बनाया हूँ इसीलिए ये गाली पर ही।
अगर आप देखें
मैंने अजीब अजीब प्रकार की गालियाँ हैं भाई, तो उतना तो डिक्शनरी में हम लोग भी नहीं पढ़े थे कभी।
हिप की इंजरी हुई, उंगली में
कमाल की बात है, कहाँ से लाते हो यार इतना वोकेबलरी हिंदी की, इंग्लिश की?
कैच लेना
पता नहीं तुम लोगों ने डिप्लोमा विप्लोमा किया है क्या गाली वाली देने में?
नहीं है, टीवी में देखकर अच्छा लगता है।
मुझे तो दी तो दी, पता नहीं किसी लेडीज़ को भी देते होगे। एक मैंने ड्यूएट बनाया था, एक रिंकू झा मैम है, हाँ, उनके साथ मैंने ड्यूएट बनाया था। उसमें भी दो तीन बंदे थे, नाम तो नहीं याद है, लेकिन हाँ अजीब अजीब प्रकार की गालियाँ दी यार। नहीं पसंद है मत देखो ना। हाँ, अरे उनका भी तो कोई परिवार है, उनके साथ ड्यूएट बना रहा हूँ, उनके साथ उनका परिवार है, उनके घर के जो सदस्य हैं उनको कितना ख़राब लगेगा यार। कुछ समझ में नहीं आता है। मेरे तक तो चला चला, उसके बाद किसी के साथ ड्यूएट बना रहा हूँ तो उसमें भी गाली दे रहे हो ना। वो तो मैंने फ़िल्टर लगा रखा है, मैंने शायद उनको भी नहीं पता चला होगा, अगर वो video देखी होंगी तो बात अलग है। और क्योंकि मैं तुरंत देखता हूँ और हर पल वीडियोस के कमेंट्स देखता हूँ, मैं चेक करता हूँ, मैंने फट से उसको डिलीट किया।
आज एक पारी दी
ये सब ठीक बात नहीं है। वो भी किसी की बहन है, किसी की बेटी है, किसी की माँ है, परिवार है किसी का। सबसे बड़ा बात है कि आप रिस्पेक्ट करो यार किसी का।
उस कैच पे अगर आप देखोगे तो
किसी का रिस्पेक्ट नहीं करोगे और चाहोगे कि तुम्हारा भी कोई रिस्पेक्ट करे, तुम्हारा कौन रिस्पेक्ट करेगा यार, आज या तुम्हारा रिस्पेक्ट होगा भी नहीं।
और फिर भी निगाहें रखे हैं।
इसलिए प्लीज़ ये सब काम मत करो और इस सब में कुछ नहीं रखा है। हाँ, सुखी हो दुखी हो तो दुखी रहो, लेकिन सुखी हो और रहो और सुखी रहने दो सबको।
पाकिस्तान।
मेरा तो यही मानना है भैया, हम थोड़ी जाते हैं आपके पचड़े में पड़ने के लिए। आपके घर में क्या टेंशन है, आपके घर में क्या चीज़ हो रही है, ये सब से मुझे तो कोई मतलब नहीं है। मैं कौन से video बनाता हूँ, मुझे कौन से video बनाने हैं, मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या मुझे आपसे सीखना होगा। और रिमोट कंट्रोल आपको दे दूँ कि मैं हंसूँ, अगर आप हंसोगे तो मैं हंसूँगा, आप रोओगे तो मैं रोऊँगा, ऐसा थोड़े ना है। बस इसी बात का दुख लगता है दोस्तों यार। आप लोग भी किसी को अपने हंसी खुशी का रिमोट कंट्रोल मत दो दूसरे के हाथ में, ठीक है। अपना रिमोट कंट्रोल अपने पास रखो। ये देखो जैसे रिमोट कंट्रोल है ना टीवी का, टीवी का है ना, ये सेट, ये तो साउंड बार का है, टीवी का रिमोट कंट्रोल। ये किसी के हाथ पे मत दो, अपने से देखो क्या तुमको क्या चैनल देखना है, ठीक है। तो ये सब काम मत करो दोस्तों, आप लोगों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, ऐसा मत करो, किसी को गाली वाली मत दो, अच्छा से रहो, सुखी रहो।
विश्व कप में आए उतरे, इस विश्व कप में
जय सिया राम। आपका दिन और हमेशा तरक्की करते रहें आप, आपका दिन शुभ हो, आप हमेशा तरक्की करें।
पर दोनों मैचेस में 50 करके फिर वापस।
Thanks.